अब हम घी को तो तो चलिए हम शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग रिडिक करेंगे यहां पर इसमें मख़न भी डाल सकते हो और आइल भी डाल सकते हो अब हम घी को थोड़ा गरम होने देंगे गरम होने के बाद हम इसमें हमने थोड़े से लसुन की कलियों को लिया उसको ब्रीक ब्रीक चॉप कर लिया है अब हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे और एक हरी मिर्च को ब्रीक कटा है इसको हम थोड़ा पकाएंगे थोड़ा पकाने के बाद हम इसमें वेजिस डाल देंगे दाले है और इसमें कौंस डाले हैं अपने टेस्ट के हिसाब से आप कोई भी डाल सकते हो, इसको अब हम थोड़ा सा पकाएंगे, और साथ में हम इसमें डालेंगे स्पाइस इसमें हम इने डाला है जीरा पाउटर, ब्लैक पिपर और साल्ट एकार्डिंग टू टेस्ट और गैनू डाला है वन टेबल स्पून चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून पीजा सॉस बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप पाना चाहें तो ठीक है नहीं तो आप स्किप कर सकते हो टोमेटो सॉस इन सभी चीजों को डाल के अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो मिनट के लिए पकाएंगे वैज जिसको हमने पूरे से नहीं पकाना थोड़ा क्रंच रखना है दिखिए हमारी व्यास बिल्कुल रेटी है अब हम गैस का फ्लेम ओफ कर देंगी थोड़ा ठंडा होने पर हम इस पर मजरेला चीज डाल देंगे और इसको अच्छे से मेक्स कर लेंग यह हम जो ब्रेड हम लेंगे उसके किनारों को हम जो जोड़ेंगे उसके लिए हम इने यह त्यार किया है अब यहां पे मैंने वाइक प्रेड लिए हैं और इनके कॉर्णर को हम कट कर देंगे हमें यहाँ फ्रेश ब्रेड चाहिए अगर आपके पास दो-तिन दिन पुरानी ब्रेड है तो आप उसको जब बेल लें तो थोड़ा सा उस पे आप पानी लगा सकते हो तो उससे अच्छी बिलेगी अगरवाइस अच्छी नहीं बिलेगी ब्रेड तो हमने पीसिस को कट कर लिया है जो हमारे साइट पीसिस है इसके हम ब्रेड कम्स बनाएंगे अब हम एक पीस लेंगे और इसको अच्छी से बेल लेंगे बिल्कुल पतला कर लेंगे अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे अगर रेश्पी अच्छी लग रही है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करे देखिए हम ऐसे ही सारी ब्रेड के पीसिस को ऐसे देखिए बिल्कुल पतला हमने बेलना है ऐसे ही हमने चार पीसिस को बेल लिया है अब हम इनके किनारों पे जो हमने मैदे की जो सेलरी बनाई है वो हम इसके साइडों में लगा देंगे इससे क्यों होगा जो हम इसमें वैजिस डालेंगे तो ब्रेड को बाइंड करने में हमारे ये काम आएगा ऐसे ही सारे पिस्स को हम लगा के रख लेंगे हमने यहां पे लगा ले हैं अब हम इसमें जो हमारी वेज़े से ठंडी हो चुकी है यह देखे कितनी बढ़िया ठंडी हुई है इतना ही ठंडी हमें ऐसे ही चाहिए इसमें डालेंगे और इसको दबा देंगे और अच्छे से चारो corner से Bolt करना है अजर्वास जब हम अच्छे से प्र्स गर्ड़ करेंगे तो सारा चीज और wedges भिखर जाएंगी देखिए हमने इसको मेरें सेंटर मेंरा रखा है 갔 इसको और इसको आहस्था से इठा के हम इसको चिपका देंगे हमारी pockets देखो बनके ready है यह देखिए चारों तरफ से हम इसको अच्छे से दबा के इसको fix कर देंगे यह देखिए हमारी pockets ready हो चुकी है ऐसे दूसरी भी त्यार कर लेंगे इधर मैंने मैदे का गोल लिया है इसमें मैंने organo डाला है थोड़ा सा इसको थोड़ा सा हम पतला कर लेंगे लम्ज इसमें बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए अच्छे से mix कर लिया है मैंने तो अब हम क्या करेंगे एक pocket उठाएंगे मैदे के गोल में डालेंगे और जहां पर हमने bread crumbs लिये हैं और इसको जो हमारा हाथ सुका है उसके साथ हम bread crumbs लगाएंगे इसको अच्छे से इसकी coating कर लेंगे अब हम दोनों हाथों से इसको अच्छे से दबा लेंगे ताकि जो bread crumbs है अच्छे से इसमें लग जाएं आप इस snacks को अगर आपके घर कोई guest आने वाले हैं तो आप पहले बना के भी त्यार कर सकते हो और आप इन pockets को एक हफ़ते तक due freezer करके उसको store कर सकते हो इधर मेंने तेल को गरम कर लिया था अब pockets हमने इसमें डाल दी है और इसको एकदम से pockets को नहीं हलाना जब दूसरी साइट थोड़ी सी पक जाए तब हम इसकी side change करेंगे इसको crisp होने तक पका लेंगे यह देखिए जो pockets हैं अच्छे से crispy हो चुकी हैं अब हम इसको एक tissue paper पर निकाल लेंगे बच्चे इसको बहुत like करते हैं आप बच्चों को टिफन में भी दे सकते हो बहुत ही tasty बनती हैं ऐसे ही हम जो दूसरी है उसको भी हम पका लेंगे अगर आपको recipe अच्छे लग रही है तो please like, comment और share जूर करें तो अब हम इसको देखिए हम serve करते हैं यह बहुत ही crispy बनी है उपर से मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ कितनी cheesy है यह देखिए कितना cheesy अंदर से बना है उपर से crispy है देखो cheese कैसे melt हो है इसमें बहुत ही मज़़ा recipe बनती है अगर आपके guest आने वाले हैं तो आप इसको पहले ready करके रख सकते हो आप इसको एक हपते तक freeze भी कर सकते हो airtight container में तो उमीद है आपको recipe अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो like, comment, share जूरूर करें तो मिलते हैं एक और नई recipe के साथ कर फूरूर के जूरूर कर सकते हैं तो आपके हो दो आपके लगी हो जैवार इसका है ।